तो आप सबको नमस्ते, प्रणाम। मैं आपका अपना ठाकुर Prakhar Singh और रात के दस बज चुके हैं और कहानी का जो सिलसिला है बदस्तूर जारी है। पिछले कई दिनों से मेरे इलाके में लाइट और बिजली इन तमाम चीज़ों की समस्याएं इस कदर बढ़ गई हैं। इसमें सरकार या फिर किसी विभाग की गलती भी नहीं दी जा सकती, चूँकि अगर आंधी आएगी, पेड़ गिरेंगे तो बेचारे कितना काम करें। हालांकि उनकी ड्यूटी है कि सही लाइट या फिर सही सप्लाई दें, लेकिन अब आंधी आती है, लाइट चली जाती है, पेड़ गिरते हैं, पोल गिरते हैं, तो फिर उसका खामियाजा भी हम लोग को भुगतना पड़ता है। गर्मी है लेकिन काम ऐसा है, चार पैसे कमाने हैं तो फिर वीडियो शूट करना पड़ता है। अब ये तमाम चीज़ें इसलिए बता रहा हूँ कि हो सकता है कि आज की वीडियो थोड़ी सी छोटी रखूँ, चूँकि कमरा बंद है, लाइट है नहीं और बड़ी बड़ी जो सामने लाइटें जलती हैं उससे और गर्मी फैलती है और लाइट बारह चौदह घंटे से नहीं है तो कमरा एकदम तप रहा, तो हो सकता है कि कहानी थोड़ी सी छोटी रखूँ। अब आते हैं आज की कहानी की बात करते हैं। और आज की कहानी की बात करूं तो ये कहानी वास्तव में बड़ी हैरान करने वाली है। शुरुआत में पुलिस को कुछ और लगा, फिर जांच पड़ताल हुई, फिर कहानी कुछ और निकल के सामने आई, फिर जो वजह निकल के सामने आई वो और हैरान करने वाली। यानी शुरू से लेकर अंत तक ये कहानी बड़ी तफ्तीश और बड़ी जहीन दिमागी कहानी है। कहानी की शुरुआत अप्रैल महीने से होती है। Madhya Pradesh में एक तहसील लगती है महू तहसील, और इसी तहसील में एक थाना लगता है सिमरोल थाना, और इसी थाना क्षेत्र में एक पुलिया भी बनी है, सिमरोल पुलिया। अप्रैल महीने में सुबह सुबह उसी पुलिया के नीचे कुछ लोग दुकान लगाने, कुछ टहलने घूमने, कुछ कूड़ा फेंकने जाते हैं। जैसे ही जाते हैं उनकी नज़र एक चीज़ पे पड़ती है और उसे देखने के बाद लगभग लोगों के मुंह से चीख निकल जाती है, क्योंकि वहाँ पे एक शख्स ने फांसी लगाई थी, यानी खुद को लटका लिया था। अब ये चीज़ जब आस-पास के लोग देखते हैं, देखने के बाद फ़ौरन बदहवास, मन में एक सवाल भी कि ये शख्स कौन है। उसके बाद उस शख्स को जब ध्यान से देखा गया, क्योंकि फंदे से एक लाश लटक रही थी, तो देखने के बाद पता चला, आसपास के लोगों ने जब आपस में डिस्कस किया, तस्वीरें इधर उधर भेजी गई, तब पता चला कि वहीं दूर के रहने वाले एक शख्स हैं दयाराम, ये उनके छोटे भाई शुभम की लाश है। अब ये चीज़ जब आसपास के लोगों ने देखी, देखने के बाद फ़ौरन दयाराम को फ़ोन किया। दयाराम आते हैं, आने के बाद अपने भाई की जब लाश देखते हैं, देखने के बाद फूट फूट के रोने लगते हैं कि आखिर मेरे भाई ने ऐसा क्यों किया, चूँकि उम्र ज़्यादा थी नहीं, बामुश्किल तीस तक की उम्र रही होगी। अब भाई बेचारे रो रहे हैं, आसपास के तमाम लोग हिम्मत हौसला सांत्वना दे रहे हैं कि अब तो जो होना था हो गया, एक काम करो, डेड बॉडी को उतारो और ले चलो, अंतिम संस्कार करो। साथ ही ये सवाल भी लोग पूछ रहे थे कि क्यों किया भाई ने आत्महत्या, क्या रीज़न रहा होगा, और करना ही था तो घर पे क्यों नहीं किया, यहाँ पे क्यों किया। ये तमाम सवाल अकेला भाई दयाराम जवाब देने की कोशिश भी कर रहा।
इसी दौरान किसी ने कहा कि एक काम करो, चूँकि मामला हैंग वैंग का है तो पुलिस को बुला लो, पुलिस आ जाती है, कम से कम एक पंचनामा कर देगी, तो बाद में कुछ फंसने फंसाने वाला काम नहीं होगा, नहीं तो कल को कोई जाके कह दे कि भाई को मार के यहाँ लटका दिया। तो तमाम चीज़ें हैं। दयाराम को लगा कि बात तो ठीक है। पुलिस को उसने बताया कि मेरे भाई ने यहाँ पे सुसाइड कर लिया। पुलिस आती है, आने के बाद बॉडी को नीचे उतरवाती है। उतरवाने के बाद अब चूंकि पुलिस केस अब हो चुका था, तो फिर ये हुआ कि चलें बॉडी का पोस्टमार्टम करवा लें, चूँकि पोस्टमार्टम करवाने के बाद ही कुछ क्लियर होगा और केस भी अगर ओपन एंड शट करना है तो उससे भी। तो पहले तो पुलिस ने पोस्टमार्टम के लिए लाश अपने कब्जे में ली। इसी दौरान एक और चीज़ हुई। दरअसल शुभम के पास एक फ़ोन था। आमतौर पे आज के टाइम में सबके पास फ़ोन होता ही है। जब शुभम की लाश उतारी गई तो पॉकेट वगैरह जब चेक किया गया तो तमाम चीज़ें तो ठीक ठाक मिली, लेकिन फ़ोन गायब था। अब ये चीज़ जब भाई ने नोटिस की, दयाराम ने, तो उसने फिर पुलिस को बताया, कहा कि मेरे भाई का जो फ़ोन है वो गायब है। पुलिस वाले अब ये चीज़ जब नोटिस करते हैं और साथ ही उन्हें जानकारी जब मिली, तो यहाँ पे दो चीज़ें होती हैं। पहला, आमतौर पे अक्सर मैंने खुद देखा है और इस चीज़ का मैं खुद प्रत्यक्ष गवाह रहा हूँ, एक बंदे ने खुद को लटका लिया था और कमरा जब खुला और पुलिस के आने में थोड़ा सा वक्त लगा तो फ़ोन उसका टेबल पे रखा था। कुछ देर तक वो फ़ोन टेबल पे था, लेकिन तमाम लोग जब लाश को देख रहे थे, इसी दौरान वो फ़ोन गायब हो गया। अब फ़ोन कहाँ गया, किसके पास गया, आज भी एक राज है, क्योंकि फ़ोन कुछ टाइम तक ऑन नहीं हुआ और क्लियर सुसाइड का केस था, तो पुलिस वालों ने कुछ टाइम में उस केस को बंद कर दिया। तो फ़ोन को खोजने की किसी ने कोशिश नहीं की। तो हर बार ऐसा नहीं होता कि अगर डेड बॉडी के पास से फ़ोन गायब है तो वो कातिल हो उसी ने छुपाया हो। कई बार लोग देखते हैं कि लाश है, फ़ोन है, पैसे हैं, निकाल लेते हैं। सबको लालच है आज के टाइम में। तो यहाँ दो चीज़ें थी, या तो किसी ने निकाल लिया, चोरी कर ली, और या फिर कुछ हुआ है वहाँ पे फ़ोन है। लेकिन अगर किसी ने निकाला होता तो सिर्फ फ़ोन ही क्यों, पैसे क्यों नहीं? अब ये सवाल बड़ा था। अब इसी सवाल के पीछे पुलिस वाले पड़ते हैं। पढ़ने के बाद अब कहते हैं कि काम करो, फ़ोन के नंबर को सर्विलांस पे लगा दो और साथ ही कॉल डिटेल वगैरह कलेक्ट करो। अब नंबर को सर्विलांस पे लगा दिया गया, कॉल डिटेल निकाली गई, तब तक पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी आ गई। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में ये हुआ कि जो मौत हुई है वो दम घुटने से हुई, यानी गला दबने से, और साथ ही शुभम के शरीर में अल्कोहल मिला है, यानी शुभम ने शराब पी, उसके बाद गले पे रस्सी का दबाव पड़ा और उसकी मौत हो गई। लेकिन फिर एक सवाल था कि आखिर जो फ़ोन है वो कहाँ है? और इधर पोस्टमार्टम रिपोर्ट में भी ये क्लियर नहीं था कि ये यू मार्क है या बी मार्क है।
हम पुलिस वालों ने जांच पड़ताल को उस फ़ोन के इर्द गिर्द घुमाया, कॉल डिटेल निकाली, सर्विलांस पे लगाया। जब कॉल डिटेल निकाली तो एक शख्स का नंबर था जो आखिरी बार उससे बात हुई थी, हिकमत अली का। पुलिस वालों ने कहा कि चलो अब हिकमत अली से ही पूछताछ कर लें भैया। उन्होंने हिकमत अली को बुलाया। बुलाने के बाद उससे पूछताछ करी कि तुमने फ़ोन क्यों किया था। हिकमत अली ने बताया कि मुझे कुछ काम था, मैंने किया था, बात आई गई हो गई। पुलिस वालों को लगा कि चलो ठीक है भाई, अब कोई किसी को दोस्त है, यार है, रिश्तेदार है, या फिर यूं ही फ़ोन कर दे, अब इसको लेके किसी को अरेस्ट तो किया नहीं जा सकता, नहीं तो फिर कल को कोर्ट में हमें दिक्कत हो कि हमने लोगों को परेशान किया। लेकिन अब मन में एक डाउट है, चूंकि सुसाइड है या मर्डर, ये क्लियर हो नहीं रहा था। पुलिस वाले जांच पड़ताल करते रहे, तफ्तीश करते रहे, महीनों गुजर गए। अप्रैल में यह हुआ था, मई महीना पूरा गुजर गया, अप्रैल गुजरा, मई गुजरा, जून का महीना आ गया। इधर बॉडी का अंतिम संस्कार हो गया, उसके धर्म के हिसाब से जो चीज़ें होती थी, शुद्धिकरण, तेरहवीं, ये तमाम चीज़ें हो गई। महीनों गुजर गए। गुजरने के बाद अब पुलिस वाले जांच पड़ताल अभी कर रहे हैं। इसी दौरान एक चीज़ पता चली। दरअसल पुलिस को जानकारी मिली कि शुभम का एक महिला से अफेयर चल रहा था और उसको लेके परिवार में कुछ अनबन थी, यानी उस महिला के परिवार में। अब ये जानकारी जब पुलिस वालों को लगी तो पुलिस वालों ने कहा कि भाई थोड़ा इस एंगल पे प्रकाश डाला जाए, क्योंकि यहाँ आजकल के टाइम में नाजायज़ संबंध में तो बहुत कुछ हो जाता है। उसके बाद पुलिस वालों ने इस एंगल पे भी लाइट डाली। जब लाइट डाली तब पता चला कि उस महिला के भाई से इस आदमी के कुछ ताल्लुकात खराब थे। साथ ही जब हिकमत अली से पूछताछ की गई थी तो उस टाइम भी एक नाम निकल के सामने आया था, वो नाम था आशीष का, और ये आशीष उसी महिला का भाई था। अब पुलिस की तमाम जांच पड़ताल की चीज़ें आशीष के इर्द गिर्द घूमने लगी, चूँकि दो महीने गुजर गए, कोई सबूत कोई सुराग मिला नहीं। तो पुलिस वालों को लगा कि चलो अब जो है एक नाम उसी से पूछताछ कर लें। इसके बाद आशीष को बुलाया गया। बुलाने के बाद जब इससे पूछताछ की गई तब आशीष ने कहा कि मैंने यूं ही कह दिया था, ऐसा कुछ नहीं है। तमाम उसने बातें घुमाई, लेकिन पुलिस तो आखिर पुलिस, जब अपने पे आए तो फिर मुर्दे भी बोलते हैं। ऐसा ही कुछ आशीष के साथ हुआ। आशीष पुलिस की जब जो पूछताछ की तरीके हैं उस पर जब आती है <coughs> तो फिर पुलिस के आगे आशीष टूटता है। टूटने के बाद तब अपना मुंह खोलता है और एक ऐसी कहानी सुनाता है जिसे सुनने के बाद तमाम लोग हैरान हो जाएं कि आखिर एक मिडिल क्लास आदमी भी इस कदर प्लान बना सकता है। दरअसल आशीष के घर शुभम जो था वो काम करता था बहुत पहले, उसी के घर पे रह के खेत वगैरह का ध्यान रखता था, खेती बाड़ी करवाता था, ट्रैक्टर वगैरह हो वो चलाता था। आशीष के एक सिस्टर भी थी। शुभम भी जवान था। अब कई बार ऐसा हो कि घर पे दोनों अकेले थे।
तो कहीं ना कहीं अब दोनों के बीच नज़दीकियां बढ़ने लगी। अब नज़दीकी बढ़ी, रोक टोक करने वाला उस टाइम कोई था नहीं, किसी ने ध्यान दिया नहीं। बात आगे बढ़ गई, दोनों एक दूसरे को पसंद करने लगे। आलम यह हुआ कि फिर दोनों ने एक दूसरे के साथ फिजिकल रिलेशन बना लिया। अब एक बार हुआ, दो बार हुआ, तीन बार हुआ। आलम यह हो गया कि जब जब अब दोनों को मौका मिलता है एक दूसरे के साथ चोरी छुपे मिलने लगे, एक दूसरे के साथ रिलेशन बनाने लगे। यहाँ पे प्यार कहना शायद गलत होगा, चूँकि प्यार ऐसे नहीं होता। यहाँ बस ये था कि मौके का फ़ायदा उठा रहे थे और दोनों एक दूसरे के साथ अपनी अपनी भूख मिटा रहे थे। तमाम चीज़ें बिल्कुल ठीक चलती रही, किसी को कानों कान खबर नहीं हुई, वक्त बीतता चला गया। इधर जो आशीष की सिस्टर थी, चूँकि वो शादी लायक हो गई थी, तो फिर आशीष ने उसके लिए एक अच्छा रिश्ता भी देखा। ओम प्रकाश नाम के लड़के से फिर उसकी शादी फिक्स हो गई। इधर उस लड़की यानी आशीष की सिस्टर और शुभम के बीच ऐसा कुछ प्रेम संबंध था नहीं कि दोनों एक दूसरे के साथ बहुत प्यार में हो, एक दूसरे के साथ भागने वागने की सोचे, ऐसा कुछ नहीं था। महज वक्त का फ़ायदा उठा रहे थे। लिहाजा आशीष ने जब रिश्ता देखा तो फिर उस लड़की ने शुभम से कहा कि जो था उसे भूल जाओ, अब मेरी शादी होने वाली है। शुभम ने कहा ठीक है, तुम शादी कर लो। उसके बाद उस लड़की ने ओम प्रकाश से शादी कर ली। शादी करके यहाँ से चली गई, तमाम चीज़ें भूल गई, पति के साथ खुश रहने लगी। लेकिन इसी दौरान अब इधर जो शुभम था उसे भी एक वो हो गया कि मेरी गर्लफ्रेंड थी ससुराल में है, लेकिन कम से कम जब मायके आए तब तो मुझसे मिले। अब इसके लिए फिर उसने उस लड़की को फ़ोन किया। फ़ोन करके कहा कि कब आओगी। लड़की पहले नाराज़ हुई, उसने कहा कि तुमने फ़ोन क्यों किया। इसने बताया कि जब आना तो मुझसे मिल लेना। अब ये बात लड़की को अखर गई। उसने पहली बात तो सोचा कि जो था पहले था, अब इस तरह से आगे क्यों। शुरुआत में उसने खुद हैंडल करने की कोशिश की, चीज़ें जब हैंडल नहीं हुई तो उसने फिर अपने भाई को इस बारे में बता दिया और इत्तेफाकन जीजा यानी ओम प्रकाश को भी भनक लग गई। <clears throat> जब दोनों को पता चला कि शुभम अब उस लड़की को फ़ोन करके परेशान कर रहा, और इधर दोनों के मन में ये था कि ये बात किसी को पता चल गई, किसी को खबर लग गई तो बड़ी बदनामी हो जाएगी। लिहाजा अब दोनों ने सोचा कि एक काम करते हैं, इसका अब रास्ता ही ख़त्म कर देते हैं, लेकिन कत्ल ऐसे करना है कि किसी को कत्ल लगे ही ना कि ये कत्ल हुआ है। तब उसके लिए इन्होंने एक प्लान बनाया। प्लान के तहत घुमा घुमा के जो हिमकत अली है उससे कहा कि एक काम करो, उसको बुलाओ। और इस तरीके से इन्होंने कहा कि उसे डाउट ही नहीं हुआ कि कुछ ऐसा प्लान है। इन्होंने प्लान बनाया था मोटर बेचने के बहाने उसको बुलाने का। मोटर बेचने के बहाने उसको बुलाया गया। बुलाने के बाद इसको लेके खेत में बने घर पे जाते हैं। जाने के बाद पहले इसको कुर्सी पे बैठाते हैं। अब आप प्लान देखिए कि अच्छे अच्छे फॉरेंसिक वाले यहाँ उलझ जाएं। कुर्सी पे बैठाने के बाद फिर ये हुआ कि रस्सी पीछे से ऐसे डालना है कि बी शेप बने।
तो कुर्सी पे वो बैठा था, खड़े खड़े पीछे से जो ओम प्रकाश और आशीष हैं दोनों में से एक रस्सी लाता है और गले पे लगाता है और ऊपर की तरफ खींचने लगता है। अब ऊपर की तरफ इस कदर खींचता है कि कुछ ही सेकंडों में वो बेहोश हो जाता है। और यहाँ पे अगर आप निशान देखिए तो बी, बी मार्क बनेगा। अब अभी तक ये मरा भी नहीं था, बेहोश था। अब क्या करें, अब इन्होंने प्लान भी शुरू किया। उसके मुंह में शराब की कुछ बोतलें डाली, कुछ एक आध बोतल खाली कर दी कि शायद लोगों को लगे कि इसने शराब पी है। अब शराब भी हो गई और बीमार भी बन गया। अब वही रस्सी उसी जगह पे सेम तरीके से कसने के बाद, यानी रस्सी का फंदा कस दिया है, ऊपर नहीं बंधा है, अब उसको कार में डाल के लेके आते हैं। लेके आने के बाद रात होने का इंतज़ार करते हैं कि अब रात हो जाए तो फिर कुछ करें इसमें। जब रात होती है तो फिर उस पुलिया के नीचे जाते हैं और वहाँ जाने के बाद रस्सी को उस पुलिया पे लटकाते हैं और गांठ मार देते हैं। और फिर उसी फंदे पे बेहोशी की हालत में, और शरीर में अब अल्कोहल गया था तो वैसे भी आउट ऑफ कंट्रोल थी बॉडी, बेहोशी की हालत में लटके लटके जो शुभम है उसकी मौत हो जाती है। तमाम चीज़ इनके प्लान के हिसाब से बिल्कुल ठीक थी, लेकिन इनके मन में एक डर था कि जो हिमाकत अली से फ़ोन करवाया गया कहीं फ़ोन में वो दिख ना जाए, लिहाजा इन्होंने फ़ोन अपने पास रख लिया और यही उन्होंने गलती कर दी। अगर शायद ये फ़ोन ना रखते तो पूरी दुनिया सुसाइड मान लेती, क्योंकि निशान उशान भी बहुत क्लियर आया नहीं था और भाई को भी बहुत पुख्ता यकीन नहीं था कि कत्ल हुआ है, तो कोई केस की पैरवी करता नहीं और अंत में बात जो थी आई गई हो जाती है। लेकिन यही एक गलती फिर इनके गले का फंदा बनती है और अंत में दो महीने बाद ये लोग गिरफ्तार होते हैं और इन्होंने जो कहानी सुनाई उसे सुनने के बाद तमाम लोग हैरान थे कि आखिर कोई इस वजह से कत्ल कैसे कर सकता है। अब इस कहानी के बारे में आपकी क्या राय है और किसकी गलती है ये ज़रूर comment करके बताइएगा और साथ ही ऐसी कहानियों के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके अपना प्यार दीजिएगा। तो आपसे कल फिर मुलाकात हुई किसी दूसरी सच्ची कहानी के साथ। तब तक अच्छे रहिएगा, खुश रहिएगा, अपना ख्याल रखिएगा, अपने देश का ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।